मूवी के शुरुवात में हम एक नर्सिंग होम देखते हैं, वहाँ पर कई सारे पेशंट रहते थे, फिर हम वहाँ मूवी की मैन कैरेक्टर समीरा को देखते हैं, जिसे कैंसर था और उसके पास जीने के लिए ज्यादा दिन नहीं बचे थे, जिस वज़े से समीरा बहुत बनाता है, वो सबसे कहता है कि हम कल न्यू यॉर्क में थेटर शो देखने के लिए जाएंगे, समीरा एक शर्त पर मान जाती है कि रूबेन उसे वहाँ के एक शौप से पिज्जा खिलाएगा, जिसके बाद ये सारे पेशंट्स अगले दिन बस से होते हुए न्यू यॉर् लेकिन uniformा को वो शो बहुत बोरिंग लगता है, इसलिए वो बाहर आकर खाने के लिए चॉकलेट खरीती है, तब ही रूबेन भी बाहर आता है, और समीरा से कहता है कि हम सब को यहाँ से निकलना होगा, पता नहीं लेकिन मुझे कई सारे message आरहे हैं कि हमें इस शेहर से बाहर जाना चाहिए शायद यहां कुछ खत्रा है और जिस वजह से में तुम्हें पिज्जा भी नहीं खिला पाऊंगा ये सुनकर समीरा और दुखी हो जाती है और अपना उदास मुम लटकाते हुए जाकर पस बैठती है और गाने सुनने लगती है अब कुछ आगे जाते ही उसकी उलका पिंड इनके पस के पास भी गिरता है जिससे वहाँ ब्लास्ट होता है और हर तरफ धुआ होने के कारण समीरा को कुछ दिखाई भी नहीं देता इसलिए वो पस से उतर कर इधर उदर देखने लगती है जहां कुछ लोगों को चोट आई थी इसलिए वो लोग मदद क के लिए चिला रहे थे लेकिन समीरा देखती है कि कोई चीज लोगों पर हमला कर रही है जिससे डर कर समीरा गाड़ी के पीछे छुप जाती है जिस दोरान समीरा देखती है कि वो चीज और कोई नहीं एलियन ग्रियेचर्स थे और वो एलियन सिर्फ उन्हीं लोगों पर हम जो चिलाते या कोई आवाज करते ये देखकर समीरा बहुत डर जाती है और वहाँ से भागने लगती है लेकिन तभी वहाँ एक गाड़ी प्लास्ट होती है जिससे समीरा पीछे गिरकर बेहोश हो जाती है और जब उसकी आँख खुलती है तो उसके सामने कुछ लोग होते है उन में से हेनरी नाम का आदमी उसे चुप रहने के लिए कहता है ये लोग और कोई नहीं वही फैमली थी जो उसे थेटर में मिली थी समीरा देखती है कि वो थेटर में है और वहाँ उसकी तरफ कई सारे लोग चुपे हुए है उन लोगों को भी पता चल गया था कि अगर उन एलियन्स से बच्चना है तो खामोश रहना पड़ेगा तब ही समीरा को वहाँ रूबेन भी दिखता है एक दुसरे को देखकर वो दोनों बहुत खुश हो जाते है फिर रूबेन समीरा को उसकी कैट फ्रोडो भी देता है जिसे देखकर समीरा को राहत मिलती है इसी दो जैसे वो एलियन्स आवाजों के जरीए इंसानों पर हमला करते हैं इसलिए कोई भी आवाज ना करें और शान्त रहे हम आप सभी लोगों को यहां से जल्द से जल्द रेस्क्यू करेंगे लेकिन वही अब इस हेलिकॉप्टर की आवाज सुनकर कई सारे एलियन्स इनके थे तब ही समीरा देखती है कि वो कैट दरवाजे के पास खड़ी है और बाहर की तरफ एलियन्स घूम रहा है और तब ही उसकी कैट आवाज कर देती है जिससे वो एलियन्स दरवाजा तोड़ कर अंदर आ जाता है लेकिन समीरा सही वक्त पे अपनी कैट को लेकर छुप जाती है समीरा बहुत डरी हुई थी क्योंकि वो एलियन उसके बहुत पास था वो एलियन और अंदर आ पाता कि तभी वापस हेलिकॉप्टर की आवाज आने लगती है जिसे सुनकर वो एलियन बाहर चला जाता है और समीरा बच जाती है जिसके बाद वो वाश रूम में जाकर ब्रजेस से दूर रहो जब तक हमारा अगला ओर्डर ना आए तभी उसी वक्त इन्हें किसी धमाके की आवाज आती है जिसे देखने के लिए सारे लोग छट पर जाते हैं जहां वो लोग देखते हैं कि गवर्मेंट के द्वारा इस शहर के सारे ब्रजेस को तोड़ा जा रहा है ताकि ये एलियन्स इस शहर से किसी दुसरे शहर में ना जा पाए अब इस शहर से बाहर जाने का कोई रास्ता ना देखकर एक आदमी घबरा जाता है और चिलाते हुए कहता है कि हम लोगों में से कोई भी नहीं बचने वाला हम सब मारे जाएंगे लेकिन हेनरी उसे चुप कराने लगता है ताकि उसकी आवाज से कोई एलियन यहां आना पाए लेकिन वो आदमी इतना पैनिक हो गया था कि वो और जोरों से चिलाने लगता है जिस वज़े से हैनरी घबराहट में उसका सर पटकता है जिससे उसी वक्त उस आदमी की मौत हो जाती है लेकिन परान थेटर की लाइट चली जाती है और जिस वज़े से थेटर का एमरजैंसी जनरेटर चालू हो जाता है जिसकी बहुत तेज आवाज आने लगती है जिस सुनकर समीरा और रूबेन भागते हुए जनरेटर के पास जाते हैं लेकिन रूबेन समीरा को उसके साथ आने से म ये देखकर समीरा को बहुत बड़ा छटका लगता है क्योंकि रूबेन उसका बहुत अच्छा दोस्त था। पार्क में रुकती है क्योंकि उस पार्क में वाटर फाउंटेन था जिससे उस पानी के आवाज में इनकी आवाज दब जाएगी जिससे एलियन इन्हें सुन नहीं पाएंगे। पानी में तेर नहीं सकते। इसलिए इन सारे लोगों को शहर के साउथ सी पोर्ट के पास बुलाते हैं। जहां से बोर्ट के जरीए इनको वहां से बचाया जाना था। ये सुनते ही समीरा बच्चों को लेकर उसी पोर्ट की ओर जाने लगती है। लेकिन उस हेलिकॉप्टर की आवाज सुनकर सैकडों एलियन्स उसका पीछा करने लगते हैं। जिससे बचने के लिए समीरा बच्चों के साथ एक टनल में छुप जाती है। लेकिन तभी वहाँ एक इलियन आता है पर कई देर इन लोगों के आवाज ना करने पर वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद समीरा टनल से निकल कर बच्चों के साथ सी पोर्ट की ओर निकल पड़ती है। लेकिन वो देखती है कि शहर के सारे लोग रस्ते पर आ गए थे और शान्ती से चलते हुए सी पोर्ट की ओर जा रहे थे। जहां समीरा बच्चों को उन लोगों के साथ भेज देती है और खुद अपोजिट दिशा में जाने लगती है क्योंकि उसे किसी रेस्टोरेंट से पिज्जा खाना था और साथ ही उसे टर्मिनल कैंसर भी था जिससे उसकी मौत पक्की थी तो वो बच्च कर भी क्या करेगी अब उसी दोरान हम देखते हैं कि इतने लोगों के एक साथ चलने के कारण वहां आवाज हो रही थी जिसे अब एलियन्स सुन लेते हैं और उस पुरी भीड पर हमला करते हैं जिससे सारे लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगते हैं जिस धक्के में बिचारी समीरा नीचे गिर जाती है और उसकी कैट भी डरक कर वहां से भाग जाती है अब इन लोगों के भागने से और आवाज हो जाती है जिससे वो एलियन्स लगातार इन पर हमला कर रहे थे इसलिए समीरा उनसे बचने के लिए एक गाड़ी के नीचे खुश जाती है फिर लोगों की भीडगम होते ही वहाँ से निकल जाती है और किसी जगह जाकर छुप जाती है। वही अब हम समीरा की बिल्ली को देखते हैं, जो इधर उधर भाग रही थी, जहां वो एक जगह जाकर पानी पीने लगती है। तभी उस पानी में हम एक आदमी को देखते हैं, जो एलियन्स से बचने के लिए पानी में छुपा था। फिर हम समीरा को देखते हैं, जहां उसकी बिल्ली ने अब उसे ढूंड लिया था। समीरा उसे देखकर बहुत खुश होती है। तभी वहां हम उस आदमी को देखते हैं, जो उस बिल्ली का पीछा करते हुए वहां आया था। फिर समीरा उसे इशारा करते हुए सी पोर्ट की तरफ जाने को कहती है, और खुद उल्टी दिशा में जाने लगती है। जहां वो आदमी भी उसके पीछे आ रहा था, पर तभी वहां बारिश आने लगती है। समीरा एरिक को लेकर अपने घर आती है, लेकिन समीरा के पास अपने घर की चा भी नहीं थी, इसलिए वो एरिक को घर का दर्वाजा तोड़ने के लिए कहती है, जहां एरिक बिजली करजते ही उस आवाज के साथ ही दर्वाजा तोड़ देता है, ताकि इनकी आवाज एलिय में आया था समीरा भी अपने बारे में बताती है कि वो पहले पोईट राइटर थी लेकिन जब से उसे पता चला था कि उसे कैंसर है तब से उसने ये सब कुछ छोड़ दिया फिर एरिक कहता है कि हम दोनों को यहां से निकलना होगा लेकिन समीरा कहती है कि मुझे कैंसर है और उसके पापा उसे पिज्जा खिलाया करते थे इसलिए समीरा अपने पापा की याद में एक बार पिज्जा खाकर मरना चाहती थी अब बात करते हुए ही इनकी नींद लग जाती है जिसके बाद हम सुबह का वक्त देखते है जहां समीरा अपनी आँख खुलते ही एरिक को बिना बताए वहां से निकल जाती है ताकि एरिक उसके पीछे ना आकर सी पोर्ट की तरफ जाए अब जाते हुए समीरा को तबाह हुई लाइबरेरी दिखती है अब समीरा को बुक्स पढ़ने का भी शौक था इसलिए वो जाकर वहां बुक पढ़ने लगती है तब ही फ्रोडो समीरा के पीछे किसी चीज को देखती है फ्रोडो को देखकर समीरा समझ जाती है कि उसके पीछे कोई एलियन होगा लेकिन उसके पीछे एरिक था जिसे देखकर समीरा बहुत गुस्सा होती है वो कहती है कि मेरा पीछा करना बंद करू लेकिन उसी दौरान समीरा से कुछ बुक्स नीचे गिर जाती है और अब यहाँ पर आवाज हो गई थी ये लोग अब समझ जाते हैं कि एलियन्स यहाँ आते ही होंगे इसलिए ये दोनों भागते हुए एक बिल्डिंग में घुसने लगते हैं लेकिन बिल्डिंग के दरवाजे पर कोई चीज अटकी हुई थी जिस वज़े से दरवाजा खुल नहीं रहा था पर एरिक किसी तरह उसे खोल देता है लेकिन उस चीज से वहाँ आवाज हो जाती है जिससे वो एलियन्स उस बिल्डिंग में आने लगते हैं जिनसे बचने के लिए ये दोनों बिल्डिंग में चक्कर लगाते हुए वहाँ से बाहर निकल जाते है जहां एरिक उन एलियन्स का ध्यान भटका कर समीरा के साथ सब्वे स्टेशन में घुश जाता है लेकिन इनका पीछा करते हुए एक एलियन भी वहां आ जाता है जिस वज़ा से ये दोनों और अंदर आ जाते हैं जहां ये देखते हैं कि ट्रेन टर्मिनल पूरे पानी से भरा हुआ है अब इनके पास यहां से निकलने का कोई दूसरा रास्ता नहीं था इसलिए ये दोनों पानी से होते हुए आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन आगे बढ़ते हुए पानी का लेवल भी बढ़ रहा था, ये देखकर एरिक बहुत तर जाता है और जोरो जोरो से सांसे लेने लगता है, लेकिन समीरा उसे हिम्मत देते हुए आगे बढ़ने को कहती है, पर अब तक उस एलियन ने इनकी आवाज सुन ली थी और अब वो इन पर हमला करने आता है, जिसे देखकर ये दोनों पानी में डुपकी लगाते हैं, वो एलियन भी पानी में खूद जाता है, और तेरना पाने के कारण वो एलियन डुपकर मारा जाता है, वही हम उन दोनों को देखते हैं, जो तैरते हुए दुसरे किनारे तक पहुँ इसलिए एरिक समीरा से उसके मेडिसिन्स पूछ कर उसे लेने के लिए अकेला ही चला जाता है जहां उसे एक मेडिकल शॉप दिखती है जहां से उसे समीरा की सारी मेडिसिन्स मिल जाती है लेकिन जब वो उस मेडिसिन्स को ले रहा था तभी उसे अपने पीछे किसी के होने क आभास होता है लेकिन वहां और कोई नहीं फ्रोडो थी जो उसका पीछा करते हुए वहां आई थी जिसके बाद एरिक सारी मेडिसिंस लेकर फ्रोडो के साथ वापस जाने लगता है लेकिन कुछ आगे जाने पर फ्रोडो कहीं पर भाग जाती है जहां एरिक उसे रोकते खुश्पू सूंग कर वहां आई थी एरिक फ्रोडो को लेने के लिए जाने ही लगता है कि वहां एक एलियन आ जाता है जिससे डर कर वो बिल्ली पोल पर चड़ जाती है एरिक भी डरते हुए उपर चड़ने लगता है लेकिन उससे गलती से आवाज हो जाती है और तभी वो एलियन उसके बहुत पास आ जाता है और गौर से सुनने लगता है लेकिन एरिक कुछ भी आवाज नहीं करता जिससे वो एलियन वहां से चला जाता है फिर एरिक जाकर समीरा को उसके medicines देता है जिससे समीरा को ठीक लगने लगता है फिर समीरा उसे कहती है जब से मुझे पता चला कि मुझे cancer है तब से मेरे जिंदगी का मकसद खत्म हो गया मुझे आज ना कल इस दुनिया से जाना होगा लेकिन मुझे जाने से पहले उस restaurant से pizza खाना है मैं अपने फादर से बहुत प्यार करती थी मैं जब छोटी थी तब मेरे पापा मुझे उस restaurant में ले जाते थे और मुझे पिज़ा खिलाते थे इसलिए मैं मरने से पहले एक बार उस restaurant से पिज़ा खाना चाती हूँ और यही अंतिम इच्छा पुरी करने के लिए मैं इस शहर में आई थी जिसके लिए Eric भी मान जाता है फिर ये लोग सुबा होते ही उस restaurant की तरफ निकल बढ़ते हैं लेकिन उन aliens के हमले में वो पूरा restaurant चल गया था जिसे देखकर समीरा बहुत खुश होती है और वो दोनों फिरोडो के साथ उस पिज़ा को enjoy करते हैं जिसके बाद ये लोग बाहर आते हैं जहां समीरा देखती है कि सी पोर्ट से एक आखिरी rescue बोर्ट पचे हुए लोगों को लेकर जा रही है अब समीरा अपने कारण एरिक और फिरोडो की जान नहीं लेना चाहती थी इसलिए वो एरिक से फिरोडो को लेकर वहां से जाने को कहती है लेकिन बोर्ट की आवाज सुनकर वहां किनारे पर बहुत सारे aliens आ गए थे जिस कारण ये लोग आगे नहीं बढ़ पाते जहां समीरा अब एरिक को अपनी बिल्ली देते हुए कहती है कि तुम बच्चते हुए बोर्ट तक पहुँचो मैन इन एलियन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती हो फिर समीरा एक लोहे के रौड से गाडियों के शीशे तोड़ने लगती है ताकि सारे aliens उसकी तरफ आ जाए और ऐसा ही होता है गाडियों का शोर सुनते ही सारे aliens उसकी तरफ तूट पड़ते है जिसकी आवाज उस बोर्ट पर के लोग भी सुन लेते हैं और तुरंद अपनी बोट को रोकते हैं, वो लोग समझ जाते हैं कि कुछ लोग अभी भी वहाँ बचे हुए हैं, वही एरिक भी सही मौका देखकर बोट की तरफ भागने लगता है, लेकिन कुछ एलियन्स उसकी आवाज सुन लेते हैं और उस पर हमला करते हैं, लेकिन वो उसे कुछ कर पाते, तब तक एरिक पानी में कूद जाता है, और तैरते हुए सही सलामत बोट तक पहुँचता है, ये देखकर समीरा रोने लगती है, वो बहुत खुश थी कि एरिक और फ्रोडो आखिर कार बच गए, फिर हम एरिक को देखते हैं, जो अब सही सलामत घर प लेकिन जिन आखिरी दिनों में तुम मुझे मिले, उन दिनों में मैंने अपनी जिंदगी जी, तब मुझे अपनी जिंदगी का मकसद मिला कि मैं तुम्हारी और फ्रोडो की चान बचाओं और मैंने अपना मकसद पूरा किया, फिर वो लिखती है कि फ्रोडो को प्यार दे जहां वो बहुत खुश थी लेकिन तभी वो अपना इयरफोन निकाल लेती है और फुल वॉल्यूम पे गाने बचाती है और अब वहाँ एलियन्स आते हैं क्योंकि उसके जिंदगी का मकसद अब पूरा हो गया था और अब वो खुशी से मरना चाती थी और इसी emotional scene के साथ ये movie यही पर खत्म होती है अगर आपको ये movie पसंद आई है तो वीडियो को like करके channel को subscribe कर देना और comment में वीडियो कैसा लगा वो भी बता देना हम मिलते हैं इसी तरह और एक interesting movie के साथ तब तक के लिए बाए बाए